हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ sabyasachi blouse की cutting शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक पेपर लिया है। अब पहले हम पीछे वाला पार्ट कट करेंगे। पीछे वाली लंबाई है हमारी बारह इंच, तो इसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा बड़ा कर लेंगे मार्जिन के लिए, यानी टोटल तेरह इंच। थर्टी टू साइज़ की चेस्ट है तो हमारा फोर पार्ट आएगा एट इंच और उसमें दो इंच मार्जिन यानी टेन इंच। अब इस तरीके से हम नीचे की तरफ भी ले लेंगे। यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे साढ़े पाँच इंच। यहाँ पर मैंने साढ़े पाँच इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर ली। आर्म होल का गोलाई देंगे हम साढ़े पाँच इंच पर, इस तरीके से। अब यहाँ पर हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर ली। अब हम गोलाई देंगे डेढ़ इंच पर और आगे वाली गोलाई देंगे एक इंच पर। यहाँ पर मैंने गोलाई दे दी। अब हम पीछे वाला गले की लंबाई नापेंगे। यहाँ पर हमारी गले की लंबाई है एट इंच, तो यहाँ पर मैंने एट इंच पर मार्किंग किया। इसकी चौड़ाई रखी है नीचे की तरफ तीन इंच और ऊपर ढाई इंच। तो इस तरीके से यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ करके यहाँ पर आप अपने हिसाब से गले का शेप ड्रॉ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पान गला इस तरीके से ड्रॉ कर रही हूँ। अब इसे हम कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने पीछे का पल्ला कट कर लिया। अब आगे वाला पल्ला हम इस एक पेपर पर यहाँ पर हमें इस इसे जैसे का वैसा ही ड्रॉ कर लेना है इस तरीके। देखिए मैंने यहाँ पर इसे ड्रॉ कर लिया। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम एक इंच नीचे लेकर आगे वाली गोलाई यहाँ पर इस तरीके से लेनी है। अब यहाँ पर मैंने गोलाई दे दी। अब हम आगे वाला गला ड्रॉ करेंगे। हमारे आगे वाले गले की चौड़ाई रखी है हमने ऊपर की तरफ टू पॉइंट फाइव इंच और लंबाई है सिक्स इंच और यहाँ पर चौड़ाई दी है तीन इंच और इस तरीके से चौकन बना लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर ली। अब यहाँ पर आप हमें नीचे की तरफ डेढ़ इंच पर लेना है और यहाँ पर एक निशान लगाना है। अब यहाँ पर आप इस तरीके से भी गले की शेप दे सकते हैं या फिर अपने हिसाब से आप चाहे तो यहाँ पर पान गला भी ले सकते हैं। मैं इस तरीके से इसे थोड़ा सा गोलाई में ड्रॉ करूँगी। देखिए आप अपने पसंद से कर सकते हैं। अब लेना है हमें टक्स पॉइंट। यहाँ पर हमारा टक्स पॉइंट है टेन इंच, तो इसमें हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, यानी देखिए साढ़े दस इंच पर मैंने निशान लगाया। अब यहाँ से हमें लेना है पौने चार इंच। यहाँ पर पौने चार इंच लेकर हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। सेम हमें नीचे भी पौने चार इंच लेना है और इस तरीके से चौकोन बनाएंगे। देखिए अब जितना हमने पौने चार इंच ऊपर लिया है, यहाँ पर भी हमें इस लाइन पर उतना ही, यहाँ पर हमने पौने चार इंच पर एक टिक मार ली और इस तरफ लेना है हमें एक इंच। एक इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इस निशान को हमें तिरछा मिला लेना है इस तरीके से। देखिए मैं मिला लिया। अब इस लाइन को हमें यहाँ पर इस तरीके से, यहाँ पर भी हम एक तिरछी लाइन खींच लेंगे। देखिए हमारे इस तरीके से। अब इस साइड हमें लेना है टू पॉइंट फाइव इंच जितना हम बेल्ट लेते हैं, और इस तरीके से तिरछा टेप लेकर लाइन खींच लेनी है यहाँ पर। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर हम थोड़ी सी गोलाई में, में ये हमारी क्रॉस पट्टी आएगी यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं थोड़े से गोलाई में इस तरीके से, देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी गोलाई में लाइन ड्रॉ कर ली। अब यहाँ से हमें ऊपर तक जोड़ लेना है। देखिए कैसे जोड़ना है। अब यहाँ पर हम ऐसे छोटे छोटे डॉट देकर लाइन लेंगे और फिर इसे मिला लेंगे। देखिए यहाँ पर मिला लिया। अब इसे हम कट कर लेंगे। ये हमारी sabyasachi कटोरी बिल्कुल रेडी है। अब इसे हम कट करेंगे। बेल्ट हम, बेल्ट हमें अलग से निकालना पड़ता है।
तो यहाँ पर हम इसे कट करेंगे। यहाँ पर मैं गले का शेप कट कर रही हूँ। अब इस तरीके से जो हमारी हमने क्रॉस पट्टी का निशान लगाया है, इस तरीके से इसे भी हम कट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए ये कट हो गया। अब इस दोनों पार्ट को हमें अलग कट कर लेना है। अब यहाँ से हमें इस तरीके से देखिए कट कर लिया। अब यहाँ यहाँ पर हमारा जो टक्स का मार्क है, यहाँ पर हमें मार्क करके यहाँ पर छोटा सा कट लगा लेना है, ताकि हमें समझ में आए कि हमारा टक्स पॉइंट कहाँ पर है। यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे इस तरीके। अब इसे भी हम काट के निकाल लेंगे। देखिए हमारी sabyasachi कटोरी इस तरीके से आएगी। ये यहाँ पर जोड़ेंगे तो इस तरीके से, तो जितना ये हमारा ये आएगा इतना हमारा ये पफ क्रिएट होगा इस तरीके से। तो चलिए अब इसे हम अस्तर पर कट कर लेते हैं। अस्तर पे हमें इसे बढ़ाना पड़ता है, तो देखते हैं कैसे बढ़ाए। यहाँ पर मैंने अस्तर को ले लिया है। सबसे पहले हम पीछे वाला पल्ला कट करेंगे। अब पीछे वाला पल्ला जैसा हमारा है वैसा ही हम कट कर लेंगे। यहाँ पर चाहे तो आप गला अपने हिसाब से आपको जिस तरीके से करना है आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पान गला ही ड्रॉ कर रही हूँ। अब इसे हम अच्छे से कट कर लेंगे। इसमें मैंने स्लीव की cutting नहीं दिखाई है। जैसे स्लीव हम नॉर्मल कट करते हैं वैसे ही स्लीव हमें कट करनी है। अब यहाँ पर हम पीछे वाला पल्ला यहाँ पर मैंने कट कर लिया इस तरीके से। देखिए हमारा पीछे वाला एकदम रेडी है। अब लेना है हमें फ्रंट का ऊपर वाला भाग, गले जहाँ पर हमें गले का शेप है, हमें ऊपर की तरफ गले वाला शेप वैसे ही ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पर भी ऐसे ही ड्रॉ करना है। हमें यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। जब हम सिलाई करेंगे तो ये सिलाई में चला जाएगा। अगर आप आ, अगर आप इस तरीके से नहीं बढ़ाएंगे तो आपकी sabyasachi की कटोरी का फिटिंग अच्छे से नहीं आएगी, तो आपको ये बढ़ाना ही पड़ेगा। देखिए इस तरीके से हमने गोलाई में हाफ हाफ इंच बढ़ाया है। यहाँ पर हमें टक्स का मार्क भी ले लेना है ताकि मार्क हमें याद रहे। तो यहाँ पर एक मार्क टिक करके यहाँ पर हम अब इसे हम कट कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया। यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे। गले का भी इसी जैसे का वैसा ही हम कट कर रहे हैं। देखिए ये हमारा आगे वाला भाग है जिसे हमने कट कर लिया। अब हम जो हमारे नीचे वाला भाग है इसे हम कट करेंगे। I hope आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पर हमें इसे उतना ही ड्रॉ कर लेना है और नीचे की साइड हाफ इंच बढ़ाना है इस तरीके से। यहाँ पर मैंने हाफ इंच बढ़ाया। अब इस साइड हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है जब हम इसमें, और ऊपर की साइड हाफ इंच इस तरीके से तिरछी लाइन करेंगे। यहाँ पर आपको समझ में आया। जब हम इसे इस तरीके से जोड़ेंगे तो ये डेढ़ इंच हमने इस एक्स्ट्रा इसलिए लिया ताकि ये पफ में चला जाएगा तो हमारी फिटिंग अच्छे से आएगी, नहीं तो वो कम पड़ेगा। तो आपको डेढ़ इंच बढ़ाना है। तो इसे भी हम कट कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया। अब इस तरीके से हम इसे जोड़ेंगे तो इस तरीके से आएगा। अब हम बेल्ट कट करेंगे, यानी क्रॉस पट्टी। क्रॉस पट्टी की लंबाई हमें पीछे के हमारा जितना कमर का नाप है उतना लेना है। तो यहाँ पर मैंने मार्क ले लिया। अब इस साइड हमें लेना है 2.5 इंच और इस साइड लेना है हमें 4 इंच। याद रखिए यहाँ पर हमें 4 इंच लेना है और इस तरीके से तिरछी लाइन लेके हमें बेल्ट का शेप दे देना है। अब इसे हम कट कर लेंगे। ये हमारा बेल्ट कट करके रेडी है। देखिए अब इसे हम अस्तर पे कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने स्लीव की cutting नहीं दिखाई है क्योंकि हम नॉर्मल स्लीव जैसे कट करते हैं हमें वैसे ही स्लीव को कट करना है। यहाँ पर मैंने अस्तर को भी इस तरीके से रखकर आगे पीछे वाला पल्ला कट कर लिया।
ये हमारा पीछे वाला पल्ला, ये आएगा हमारा आगे वाला। अस्तर को हमें हाफ इंच या फिर थोड़ा थोड़ा ज़्यादा ही लेना है ताकि ये हमारे सिलाई में कभी कम ना पड़े। तो आपको ध्यान रखना है, एक जैसा बराबर नहीं कटना, कट नहीं करना, थोड़ा सा बड़ा ही कट करें ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया। ये हमारा आगे वाला ऊपर का पल्ला कट हो चुका है। अब हम नीचे वाला करेंगे। आप कपड़े को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जहाँ जहाँ पर आपके पार्ट बैठेंगे वहाँ पर रखकर आपको इसे कट कर लेना है। देखिए मैंने इस तरीके से रखकर निशान लगाकर अब इसे मैं कट करूँगी इस तरीके से। उम्मीद है आपको sabyasachi कटोरी की cutting समझ में आई होगी और आपको कोई क्वेश्चन होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। यहाँ पर अब हम बेल्ट को निकालेंगे। देखिए हमारे इस तरीके से बेल्ट में हमें बढ़ाना नहीं है, जितना है उतना ही लाइन ड्रॉ करके ऐसा हम निकाल लेंगे। यहाँ पर हमारी blouse की cutting पूरी तरह रेडी है। इसे कट करने के बाद यहाँ पर कट कर लिया। बेल्ट का पार्ट है, ये बेल्ट है, ये हमारे आगे वाला पार्ट, ये आएगा हमारे नीचे और ये पीछे वाला पल्ला। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए।